एक मुट्ठी में जो आ जाते हैं उनकी वैल्यू भी हज़ारों रुपए में हो जाती है। और रेशियो ऑफ प्रॉफिट पाँच सात हज़ार रुपए की इन्वेस्टमेंट करके भी आप तीस चालीस हज़ार रुपए पर मंथ कमा सकते हैं। यहाँ पर टेक्निकलिटी के आपके पैसे मिलते हैं, आपकी आपके हुनर के पैसे हैं, सामान के पैसे नहीं है। और किस इंडस्ट्री में कितना इन्वेस्टमेंट आएगा और कितनी growth पॉसिबिलिटी होगी, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। नमस्कार दोस्तों, new business idea सीरीज में मैं Dr.Amit Maheshwari आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बहुत सारे लोगों ने हमसे पूछा कि सर नए business का आइडिया हमें कुछ बताएं कि हम किस इंडस्ट्री में जाएं और उस इंडस्ट्री में भविष्य में आगे बढ़ने की क्या संभावनाएं हैं। तो आज हम बात करेंगे मोबाइल फ़ोन इंडस्ट्री के बारे में और देखेंगे कि अलग अलग देश में कितनी पॉपुलेशन के हिसाब से कितने मोबाइल फ़ोन यूज़र हैं। अगर मैं ये बात चाइना की करता हूं तो चाइना की पॉपुलेशन 1.44 बिलियन है, जबकि 865.04 मिलियन स्मार्टफोन यूज़र हैं। और यही बात मैं इंडिया की करता हूं तो इंडिया की पॉपुलेशन 1.39 बिलियन है, जबकि 606.57 मिलियन मोबाइल फ़ोन के यूज़र है। मतलब या मोबाइल फ़ोन के यूज़र बढ़ने की संभावना बहुत अधिक है, क्योंकि स्मार्टफोन आज एक लेटेस्ट ऐसा गैजेट है जो इंटरनेट से और पूरे विश्व से आपको एक बार में जोड़ता है। इसीलिए भारत जैसे देश में इस इंडस्ट्री में आगे बढ़ने की अपार संभावनाएं हैं। इसी विषय पर आज हम बात करने वाले हैं। क्या क्या अपॉर्चुनिटीज इंडस्ट्री में, इसको एक बार अच्छे से समझ लेते हैं। आप किसी भी इंडस्ट्री में जाएंगे ना तो लगभग इस तरह की अपॉर्चुनिटी आपको सब में मिलने वाली है, पर मोबाइल फ़ोन एक फास्टेस्ट ग्रोइंग इंडस्ट्री है, इसीलिए यहाँ पर अपार संभावनाएं हैं। जैसे मैं रिटेल की बात करूं, आप इस इंडस्ट्री के अलग अलग सेगमेंट में, अलग अलग डिवीजन में रिटेल का business कर सकते हैं, होलसेल कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, शॉप टू शॉप सप्लाई कर सकते हैं। आप देखो बहुत सारे मोबाइल फ़ोन की एक्सेसरीज, हार्डवेयर, टूल्स, इक्विपमेंट्स, नए फ़ोन, सेकेंड हैंड फ़ोन के सप्लायर्स बाइक पर घूमते हैं, जो एक स्टोर से दूसरे स्टोर तक घूमते रहते हैं। इसके अलावा इन सभी सेक्टर्स में जॉब की भी अपार संभावनाएं हैं, जहां बहुत कम इन्वेस्टमेंट, पाँच सात हज़ार रुपए की इन्वेस्टमेंट करके भी आप तीस चालीस हज़ार रुपए पर मंथ कमा सकते हैं। ये अपॉर्चुनिटी केवल इस इंडस्ट्री में है। इसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहली जो अगर बात मैं आपको बताऊं वो क्या है कि 2020 से लेकर 2030 के बीच में जब एक कैलकुलेशन की गई कि इंडिया में मोबाइल फ़ोन की growth की क्या पॉसिबिलिटी है, तो पता चला कि 4.9 CAGR मतलब compound annual growth rate mobile phone industry का है। अगर हम बात करें तो मोबाइल फ़ोन के यूज़र जैसे तेज़ी से बढ़ रहे हैं, उसी रेशो में मोबाइल फ़ोन की एक्सेसरीज भी ज़्यादा से ज़्यादा बिकना शुरू हो गई हैं। आप देखिए, एक समय था कि जब बहुत रेयर शॉप हुआ करती थी एक्सेसरीज की, पर आज आपको एक्सेसरी हर गली हर दुकान में मिल जाएगी और साथ ही साथ आज तो आपको पटरियों पर, रेडियो पर भी एक्सेसरीज मिल जाएगी। इसका मतलब यहाँ पर यूजर्स को पता है कि ये चीज़ भविष्य में और ज़्यादा आगे ग्रो करने वाली है। तो आप मोबाइल फ़ोन एक्सेसरी से रिलेटेड business कर सकते हैं। अब अगर एक्सेसरीज हैं, मोबाइल फ़ोन्स हैं, यूजर्स हैं, तो उसमें फॉल्ट भी आएंगे। फॉल्ट आएंगे तो रिपेयरिंग की संभावना बढ़ेगी। रिपेयरिंग की संभावना का मतलब मोबाइल फ़ोन के जो स्पेयर पार्ट्स हैं उनकी डिमांड भी तेज़ी से बढ़ेगी। तो स्पेयर पार्ट से संबंधित business कर सकते हैं और कौन कौन सा कर सकते हैं ये भी मैं आपको बताने वाला हूं, और किस इंडस्ट्री में कितना इन्वेस्टमेंट आएगा और कितनी growth पॉसिबिलिटी होगी इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो आप स्पेयर पार्ट से संबंधित business कर सकते हैं।
अब किसी भी रिपेयरिंग इंडस्ट्री में या किसी भी इंडस्ट्री में अगर रिपेयरिंग हो रही है, स्पेयर पार्ट यूज हो रहे हैं, तो उनको लगाने निकालने के लिए टूल्स का भी इस्तेमाल हो सकता है। तो आपको टूल से संबंधित business भी आप आसानी से कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन इंडस्ट्री से रिलेटेड बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं जो यूज़ किए जाते हैं, रिपेयरिंग से संबंधित हैं, उसकी डिज़ाइनिंग से संबंधित है, मोल्डिंग से संबंधित है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। हम क्या कर सकते हैं इसके अलावा, हम किसी भी कंपनी का ऑथराइज सर्विस सेंटर खोल सकते हैं। आज आप अगर आप देखेंगे तो सैमसंग है, वीवो है, ओप्पो है, एमआई है और बहुत सारी ऐसी कंपनी है जिनके सर्विस सेंटर्स लगातार तेज़ी से खुलते जा रहे हैं। अब ये कंपनीज जब मोबाइल फ़ोन बेचती हैं तो ये अपने ऑथराइज सर्विस सेंटर भी बनाती हैं, तो आप ऑथराइज सर्विस सेंटर लेकर भी एक नई इंडस्ट्री में कदम रख सकते हैं। और कंपनी से आने वाले जो सेट होंगे वो भी एक गारंटीड है कि भी कंपनी के मोबाइल फ़ोन बिक रहे हैं तो आपके पास रिपेयरिंग की पॉसिबिलिटी भी है, तो ऑथराइज सर्विस सेंटर खोल सकते हैं। अगर आप ऑथराइज सर्विस सेंटर किसी पर्टिकुलर एक ब्रांड का ना खोलना चाहें तो आप मल्टी ब्रांड का प्राइवेट अपना खुद का ऑथराइज सर्विस सेंटर क्या प्राइवेट सर्विस सेंटर खोल सकते हैं। आप नए मोबाइल फ़ोन के ऑथराइज स्टोर्स खोल सकते हैं या मल्टी ब्रांड का स्टोर खोल सकते हैं जहां पर सारे ही मोबाइल फ़ोन मिलते हैं। आप देखिए आपके एरिया में एप्पल का एक ऑथराइज स्टोर भी होगा और एक ऐसा स्टोर भी होगा जहां एप्पल भी है, सैमसंग भी है, वीवो भी है, ओप्पो भी है, एमआई भी है, बहुत सारे मल्टी ब्रांड मिल रहे हैं। या आप सेकेंड हैंड मोबाइल फ़ोन भी खरीद सकते हैं। आप देखो मोबाइल इंडस्ट्री में ना बहुत जल्दी जल्दी नए ब्रांड्स आ रहे हैं और जब नए ब्रांड्स और नए मॉडल्स आ रहे हैं तो नए मॉडल्स की वजह से पुराने मॉडल आउटडेटेड हो जाते हैं, तो बहुत सारे लोग नए मॉडल को रखना पसंद करते हैं तो वो अपना मोबाइल फ़ोन सेल कर देते हैं। तो सेकेंड हैंड सेल जो करते हैं उनको खरीदने वाले भी लोग होते हैं, तो ऐसे में आप सेकेंड हैंड मोबाइल फ़ोन के सेल परचेज का business भी कर सकते हैं। इसके अलावा और मैं बात करूं तो आप छोटी सी इंफॉर्मेशन, थोड़ी सी जानकारी लेने के बाद, कोई भी छोटा सा एक क्रैश कोर्स करने के बाद आप मोबाइल रिपेयरिंग का खुद का प्राइवेट business भी कर सकते हैं। और वो क्या है, आप पाँच सात हज़ार रुपये से मोबाइल रिपेयरिंग का काम शुरू कर सकते हैं। और वो क्या है, मोबाइल फ़ोन की रिपेयरिंग का एक इंजीनियर आप बन सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, आप किसी भी शॉप से टाई अप कर सकते हैं। टाई अप करने के बाद उनके यहाँ बैठना शुरू कर दो और जो भी रिपेयरिंग आए एक रेशो में शेयर कर लो। आपको रेंट नहीं देना, इलेक्ट्रिसिटी नहीं देनी, स्टाफ सैलरी नहीं देनी, तो आप बहुत नॉमिनल पैसे से भी ये काम शुरू कर सकते हैं। और बहुत सारी शॉप तो ऐसी है जहाँ पर रिपेयरिंग का सेटअप पहले से बना हुआ है, उन्हें तो एक बंदा चाहिए जो शेयरिंग पर उनके साथ मिलकर काम कर ले। आज जो स्टूडेंट मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स करते हैं ना, कोर्स करते करते ही, मैं भी कोर्स करने के बाद की बात नहीं कर रहा, आज कोई भी इंस्टीट्यूट पंद्रह हज़ार रुपये से लेकर पच्चीस तीस हज़ार रुपये तक चार्ज करता है फीस, और वो भी तीन महीने का कोर्स होता है। और स्टूडेंट्स इतने तेज हैं कि वो कोर्स करते करते प्रैक्टिकल जब उनका होता है ना, तो वो शॉप से टाई अप कर लेते हैं, उनसे मोबाइल फ़ोन लाते हैं, अपने इंस्टीट्यूट में रिपेयर करते हैं और शॉप पर सप्लाई कर देते हैं, वापस कर देते हैं। जैसे जैसे उनका कोर्स आगे बढ़ता जाता है वो रिपेयरिंग एक्सपर्ट हो जाते हैं और कोर्स कंप्लीट होते ही वो किसी ना किसी शॉप के साथ मिलकर काम कर लेते हैं या खुद की एक शॉप खोल लेते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स कंपनीज में इंटरव्यू देते हैं, सर्विस सेंटर में इंटरव्यू देते हैं या ऑथराइज सर्विस सेंटर्स में जाते हैं, जॉब कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्या है, business करने की अपार संभावनाएं हैं। इसके लिए ज़रूरत क्या है, आपको किसी भी इंस्टीट्यूट से तीन से चार महीने का शॉर्ट टर्म कोर्स करने की। आपने कोर्स किया और कोर्स करने के बाद आप कोर्स करते करते ही मोबाइल रिपेयरिंग की शॉप से टाई अप करके पैसा कमाने लग गए। जैसे ही कोर्स कंप्लीट हुआ, खुद की शॉप खोली, जॉब की, या आप अगर स्पेयर पार्ट इंडस्ट्री में भी जाना चाहते हैं ना तो भी आपको स्पेयर पार्ट्स की नॉलेज होनी चाहिए। और रिपेयरिंग कोर्स में स्पेयर पार्ट सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, तो आपको रिपेयरिंग की नॉलेज के साथ साथ स्पेयर पार्ट की नॉलेज भी हो जाएगी। इसके अलावा रिपेयरिंग करने के लिए टूल्स की जरूरत होती है, तो टूल्स की नॉलेज भी तभी आएगी जब आपको रिपेयरिंग आती होगी, या आप एक समय लगाएं तीन महीने, छः महीने, साल भर उस इंडस्ट्री में। तो इससे बढ़िया किसी भी इंस्टीट्यूट से एक छोटा सा तीन महीने का, छः महीने का, पाँच महीने का मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स करो। कोर्स करने के बाद, कोर्स करते करते जो कोर्स की फीस जमा की है वो सारे तो प्रैक्टिकली कमाई लो, और कहीं ना कहीं आपका अच्छा टाई अप भी हो जाता है। आज इंस्टीट्यूट्स के पास जॉब प्लेसमेंट ज़्यादा है और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम है, तो जो इंडस्ट्री है वो पेनिट्रेटेड इंडस्ट्री है, फास्टेस्ट ग्रोइंग इंडस्ट्री है। मैं आपको बताता हूँ एक ऐसा इंस्टीट्यूट जहाँ से आप ये कोर्स कर सकते हैं। दिल्ली में स्थित उन्नीस सौ निन्यानवे से आज तक लगातार चलता हुआ जो इंस्टीट्यूट है, जिसने हजारों स्टूडेंट्स को ट्रेन किया है, वो है ज्ञान इंस्टीट्यूट। ज्ञान इंस्टीट्यूट से मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स करके आप कोर्स करते करते इतना पैसा कमा लेंगे कि खुद की शॉप भी खोल लें बिना घर से इन्वेस्टमेंट लिए। तो आप कोर्स करें, कोर्स के साथ साथ टाई अप करें और टाई अप के साथ साथ पैसा कमाना शुरू करें। फिर उसके बाद डिसाइड कर ले कि मुझे टूल्स इंडस्ट्री में जाना है, मुझे स्पेयर पार्ट में जाना है, मुझे एक्सेसरीज में जाना है, मुझे चार्जर मैन्युफैक्चरिंग में जाना है, मुझे एक्सेसरी मैन्युफैक्चरिंग में जाना है, एक्सेसरी की ट्रेडिंग करनी है, होलसेल करना है, रिटेल करना है, या शॉप टू शॉप सप्लाई करना है। मैं एक सेटअप नहीं बनाना चाहता, मैं पूरे इंडिया घूमना चाहता हूँ। तो आपने क्या किया, एक बैग किट डिजाइन की, उसमें स्पेयर पार्ट्स रखना शुरू किया। फ्रेंड्स, इतने से स्पेयर पार्ट्स एक मुट्ठी में जो आ जाते हैं उनकी वैल्यू भी हज़ारों रुपए में हो जाती है। और रेशियो ऑफ प्रॉफिट की बात करूं तो ढाई सौ परसेंट, तीन सौ परसेंट, पाँच सौ परसेंट तक का मार्जिन होता है। अगर रिपेयरिंग आप करते हैं तो पचास रुपए का भी एक वो स्पेयर पार्ट की कॉस्ट नहीं है और चार्ज करते हैं पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये। मैं एक एग्जाम्पल देता हूं, अगर आपके मोबाइल फ़ोन का स्पीकर खराब हो जाता है तो स्पीकर आता है बारह रुपये का, रिपेयर करने के कम से कम ढाई सौ से तीन सौ रुपये ले लेते हैं। तो रेशियो ऑफ प्रॉफिट की बात करेंगे ना तो बहुत बड़ा मार्जिन है, क्योंकि टेक्निकल काम है। यहाँ पर टेक्निकलिटी के आपके पैसे मिलते हैं, आपकी आपके हुनर के पैसे हैं, सामान के पैसे नहीं है, है ना। तो आप देख लीजिए, आप चार्जर आप देखते हैं, चार्जर अट्ठारह रुपये से बाईस रुपये का आता है और मार्केट में पचास रुपये से सौ रुपये से लेके तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ तक भी बिकता है। ये लीड जो हेडफोन आप लगाते हैं वो छः से सात रुपये की आती है और मार्केट में पचास से लेके नब्बे सौ रुपये तक बिकती है। तो डिपेंड करता है आप क्या काम करते हैं, कैसे काम करते हैं। तो इस इंडस्ट्री में आप बी टू बी भी कर सकते हैं, बी टू सी भी कर सकते हैं, सप्लाई का काम भी कर सकते हैं, स्पेयर पार्ट्स के अलावा tools, second hand mobile phone की नॉलेज भी कब होगी, जब आप रिपेयर करते होंगे तो आप मोबाइल फ़ोन को देखकर ही बता देंगे कि अंदर से रिपेयर्ड है या नहीं है। तो सेकेंड हैंड मोबाइल फ़ोन की ट्रेडिंग करने के लिए भी आपको बेसिक एक मोबाइल फ़ोन का कोर्स आना चाहिए। तो आइए अब मैं आपको दिखाता हूं ज्ञान इंस्टीट्यूट का एक वीडियो, जहां पर आप समझ पाएंगे ज्ञान इंस्टीट्यूट के बारे में ठीक तरीके से।
आइए बात करते हैं ज्ञान इंस्टीट्यूट के कुछ स्टूडेंट्स से, क्योंकि यहाँ से कोर्स करने के बाद हजारों स्टूडेंट्स बड़ी-बड़ी कंपनीज में जॉब कर रहे हैं या फिर खुद के शॉप्स चला रहे हैं।
मैं मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स करना चाहता था, तो मैं कई इंस्टीट्यूट में गया, फिर मैंने वहाँ पे ट्रायल क्लास ली, लेकिन मेरे को अच्छा नहीं लगा। फिर मैं ज्ञान इंस्टीट्यूट में आया, फिर मैंने यहाँ पे ट्रायल क्लास ली, यहाँ पे प्रैक्टिकल तरीके से समझाया जा रहा था, मेरे को अच्छा लगा। फिर मैंने यहाँ ज्ञान इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लिया।
टेलीकॉम सेक्टर में ना केवल लड़के बल्कि लड़कियां भी तेजी से आगे बढ़ रही हैं। ज्ञान इंस्टीट्यूट में लड़कियों के लिए स्पेशल बैचेस है।
पहले मैं ये मानती थी मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स सिर्फ लड़कों के लिए है, लेकिन नहीं, जब मैं ज्ञान इंस्टीट्यूट में गई, मैंने वहाँ देखा काफ़ी सारी लड़कियाँ मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स कर रही हैं और अपना करियर बना रही हैं। अगर आप भी टेलीकॉम सेक्टर में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आज ही ज्वाइन करें ज्ञान इंस्टीट्यूट।
इस इंडस्ट्री से रिलेटेड यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं, क्योंकि अगर आपको रिपेयरिंग का काम आता है तो आप इंडस्ट्री के किसी भी सेगमेंट में बिना धोखा खाए, बिना लॉस खाए आसानी से प्रॉफिट कमा सकते हैं। आज हजारों की संख्या में स्टूडेंट्स इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, सर्विस सेंटर चला रहे हैं, और तो और बहुत सारे स्टूडेंट्स ज्ञान इंस्टीट्यूट की ही फ्रेंचाइजी लेकर as a teacher, as a trainer, as a institute director अपना सेंटर रन कर रहे हैं और लाखों रुपए इनकम में कमा रहे हैं। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr.Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।